वेल्डम बेक टो मैं चैनल गाईज मेरा नाम शारुक शेक आप देखरों ट्रेंट्स गया हम तो आज के स्वीडियो में वंडोग देखेंगे की वर्डप्रेस का टुडूरियल तो आपको वीडियो एंड तक देखने हैं कहीं भी आपको स्कीप नहीं करना है तो गाईज जो वर्डप्रेस के शुरुआ 2003 में मैट मुलन बेक इन्होंने की थी और आज करिए दिने जहां पर 60% वेबसाइट है जो वर्डप्रेस के तुरू काम करती है तो वर्डप्रेस को हम लोग यहां पर एक सिंपल लाइगेज में समझ लेते हैं वर्डप्रेस एक यह उपन सोर्स को यह डाउट होगा कि मुझे वेबसाइट बनाने के लिए क्या कोडिंग आना जरूरी है या एक वेब डिजाइनिंग आना मुझे बहुत जरूरी है तो अगर आप एक फ्रॉफेशनल वेबसाइट भी बनाना चाहते हों तो आपको सिर्फ वर्डप्रेस को नॉलेज होना तो आपको चलेगा वर्डब्रेस आपको यहां पर पूरा की पूरा सपोर्ट करने के लिए रेडी है इंडमेंट पर वर्डब्रेस को लोग समझ लेते हैं अगर मैं आपको एक सिंपल सा बना के देगा फिर आप उसे खा सकते हो बट उस खुक को आपको कुछ पेमेंट करना पड़ेगा तो वहाँ पर अच्छा गासा आपसे पैसा लेगा धर चीज़ आप मर्केट में जाकर किसी शॉप से आप पीजा परचेस करके खा सकते हो यहां पर यह तीन चीज़ है तो गा वर्डप्रेस में आपको यहां पर यह सपोर्ट होगा कि आपका जो 90% हुआ के यह वर्डप्रेस आपको खुदी करके देगा कोडिंग में आपको जहां पर एक वेबसाइट को बनाने के लिए 5 गंटे maximum आपको लग जाएंगे वहीं आप वर्डप्रेस का यूज करके 30 मिन करके आप एक प्रपेशनल वेबसाइट को यहां पर बना सकते हो और सिर्फ आगर आपको वर्डप्रेस सीखना है तो आप लोकल रोस्ट के थूँ अपने डेक्स्टॉप पर इस वर्डप्रेस को इंस्टॉल करके यहां पर सीख सकते हो गाईज बर दोनों में डिफरेंट स पहले सीखना चाहते हो तो आप लोकल रोस्ट का यूज कर सकते हो मैं बटन पर लिंक आपको दे दूँगा वहां जाके आप चेक कर सकते हो कि किस तरह से लोकल रोस्ट का यूज कर सकते हो गाईज हम देख लेते वर्डप्रेस में क्या क्या चीसे होती है वर्डप्रेस में आप एक easily content को आप लिख सकते हो, post पर सकते हो, images का आप यूज़ कर सकते हो, videos का आप यूज़ कर सकते हो, themes आप यहाँ पर use कर सकते हो, अपने website को एक look देने के लिए आप thousands of themes यहाँ पर wordpress में available है, कुछ paid है, कुछ free है, तो आप इनका use करके अपने website गोई अच्छा गासा look द पर हो, उसी तरह से किसी website को आपको थोड़ा काम easy करने के लिए, wordpress में आपको plugins को install करना बहुत जरूरी है, तो plugins यहाँ पर आपको बहुत help करती है, जो अपने content लिखा हुआ है, जो आपका topic है, उसको azio करने के लिए, यहाँ आपको analyze करने के लिए, यहाँ आपको कोई widgets य करना है, comment section में आपको करना है, यह सारी चीज़े आपको WordPress में मिलेगी, साथी साथ WordPress आपको tracking report भी देगा, कि आपके site पे कितने जन visit हुए है, कितने unique visitor है, कोंटर ने comment किया, तो यह सारी चीज़े भी आपको WordPress यहाँ पर help करता है, तो यह सारी चीज़े WordPress में होती है, इस तरह यहां से आप एक professional website बना के WordPress का अच्छा कासा knowledge लेकर आप अपने website को build कर सकते हो, बना सकते हो, और एक AdSense का use करके आप अच्छा कासा पैसा यहां से भी earn कर सकते हो, तो हमने यह series स्टार्ट किये है, next studio में हम लोग देख लेंगी, कि WordPress को हम लोग deeply study कर लेंगे, कि WordPress में क्या- and हम जो beginners हैं हमारा motive वो ही है कि हम उन्हें blogging सिखा सके और उन्हें एक अच्छा कासा source दे सके कि जहां से वो अच्छा कासा अरने यहां से earn कर सके guys, तो अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए और अ